Hello everyone, welcome to the channel of KV Teachers Guild. बच्चों, आज इस वीडियो में हम Class-6 Science का एक नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं जिसका नाम है Electricity And Circuits. Electricity 1752 में डिस्कवर की थी बेंजामिन फ्रैंकलिन ने और ये बड़ी ही अमेजिंग डिस्कवरीज को कहा जाता है। आप आजकल देखेंगे अगर अपनी लाइफ में कितने यूजेस है Electricity के, कितनी मशीन्स होंगी आपके घर में ऐसी जो बिजली से चलती है। तो Electricity के बिना आज के टाइम में तो लाइफ को एक्सपेक्ट करना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। तो इस टॉपिक को थोड़ा डिटेल में देखेंगे चैप्टर में कि कैसे Electricity जनरेट होती है, कहाँ से बिजली आती है, किस तरीके से Circuits को सेटअप किया जाता है, क्या इसकी इंपॉर्टेंस है एंड एवरीथिंग। स्टार्ट करने से पहले अगर कोई भी बच्चा न्यू हो चैनल पर, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। Okay, let's begin. We use electricity for many purposes to make our task easier. हम अपने डे टू डे वर्क को ईजियर बनाने के लिए, आसान बनाने के लिए Electricity को यूज़ करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि we use electricity to operate pumps that lift water from wells. आप पंप यूज़ करते हैं कुएँ से पानी निकालने के लिए, या फिर ग्राउंड लेवल और फ्रॉम ग्राउंड लेवल या फिर ग्राउंड लेवल से to the roof top tank, आपके घर की जो छत पे टंकी है उसको भरने के लिए पानी निकालते हैं पंप्स को यूज़ करके। और पंप किससे चलता है? Electricity से। What are other purposes for which you use electricity? और कौन-कौन से पर्पज है जिनके लिए आप Electricity यूज़ करते हैं? List some of them in your notebook. गर्मी अगर है तो कूलिंग के लिए यूज़ करते हैं, चाहे फ़ैन है, कूलर है, एसी है, वाटर हीटर होते हैं घरों में पानी गर्म करने के लिए, और भाई, अ, डिश वॉशर या फिर ड्रायर्स होते हैं, लाइट आप जलाते हैं रोशनी करने के लिए, रेफ्रिजरेटर, फ्रिज जो है आपका वो इसी से चलता है, अवन Electricity से चलते हैं, इलेक्ट्रिक अवन जो होते हैं। उसके बाद डिश वॉशर है आपके घर में, माइक्रोवेव है, वॉशिंग मशीन है, है ना, इलेक्ट्रिकल, अ, चिमनीज होती है। तो बहुत सारे ऐसे इलेक्ट्रिक अप्लायंसेज होंगे आपके घर में जो बिजली से चलते हैं, उनके बारे में आप यहाँ पर लिख देंगे। Does your list include the use of electricity for lighting? क्या आपने जो आप बिजली जलाने के लिए यूज़ करते हैं, लाइटिंग के लिए, रोशनी के लिए, वो लिखा? हाँ, हमने लिखा था, yes. Electricity makes it possible to light our homes. Electricity से ही हमारे घर जो है वो लाइटेड रहते हैं। आपके घर, roads, offices, markets and factories even after sunset, हालांकि सनसेट के बाद भी। This helps us to continue working at night, जिसकी वजह से आप रात में भी काम कर पाते हैं। A power station provide us with electricity. आपके घर में जो बिजली है वो पावर स्टेशन से आती है।
हाउएवर, हालांकि the supply of electricity may fail और it may not be available at some places. कई बार Electricity की जो सप्लाई है वो फेल भी हो जाती है, नहीं भी आती बिजली, और कई जगहों पे ये अवेलेबल भी नहीं है। इन सच सिचुएशन, ऐसे सिचुएशन में a torch is sometime used for providing light. आप टॉर्च यूज़ करते हैं लाइट के लिए, रोशनी के लिए। A torch has a bulb that lights up when it is switched on. Torch में आगे एक बल्ब होता है, जब आप उसको स्विच ऑन करते हैं तो बल्ब जलता है। Where does the torch get electricity from? Torch को बिजली कहाँ से मिलती है? टॉर्च बिजली से नहीं, सेल से चलती है। और नेक्स्ट टॉपिक हमारा वही है, electric cell. Electricity to the bulb in the torch is provided by electric cell. जो Electricity प्रोवाइड कराई जाती है आपकी टॉर्च में, वो इलेक्ट्रिक सेल प्रोवाइड कराता है। Electric cells are also used in alarm clocks. आपके घर में अलार्म क्लॉक में, रिस्ट वॉच जो है आपकी ट्रांजिस्टर्स, रेडियोज में, कैमराज में एंड मेनी अदर डिवाइसेस में आपके जो इलेक्ट्रिक सेल्स हैं वो यूज़ किए जाते हैं। Have you ever carefully looked at an electric cell? ये देखिए सेल यहाँ पर आपको एक दिखाया भी हुआ है। आपने कभी किसी इलेक्ट्रिक सेल को बहुत ध्यान से देखा है? देखिए सभी के घर में इलेक्ट्रिक सेल मिल जाएंगे, आपके टीवी के रिमोट में होते हैं, एसी के रिमोट में होते हैं। तो एक सेल को निकाल के देखिए। You might have notice, तो आपने नोटिस किया होगा या आप करेंगे, that it has a small metal cap on one side. एक तरफ उसमें छोटी सी एक मेटल की कैप होती है and a metal disc on the other, दूसरी तरफ एक मेटल की डिस्क होती है नीचे। ये देखिए। Did you notice a positive sign and a negative sign marked on the electric cell? Electric cell पे एक पॉजिटिव प्लस का और एक नेगेटिव माइनस का साइन लगा हुआ होता है। The metal cap is positive terminal. ये जो मेटल की कैप है ऊपर की तरफ, ये पॉजिटिव टर्मिनल होता है इसका, सेल का। The metal disc is the negative terminal. ये जो नीचे डिस्क है मेटल की, ये नेगेटिव टर्मिनल होता है। All electric cells have two terminals. सभी इलेक्ट्रिक सेल्स के दो टर्मिनल होते हैं, एक पॉजिटिव एंड अ नेगेटिव, एक negative. An electric cell produce electricity from the chemical stored inside it. आपका जो सेल है उसके अंदर कुछ केमिकल स्टोर्ड होता है जिसकी हेल्प से वो Electricity प्रोड्यूस करता है। When the chemical in the electric cell are used up, जब वो पूरा केमिकल यूज आप कर लेते हैं, the electric cell stops producing electricity. तो फिर इलेक्ट्रिक सेल Electricity प्रोड्यूस करना बंद कर देता है। आप कहते हैं कि सेल ये तो खराब हो गया, अब दूसरा लाना पड़ेगा। The electric cell then has to be replaced with the new one. फिर नए से उसको रिप्लेस कराना पड़ता है। A torch bulb has an outer case of glass that is fixed on metallic base. एक टॉर्च अगर हम बल्ब की बात करें, वो कांच का होता है ऊपर, कोई भी बल्ब वगैरह देखिए टॉर्च का है ये बल्ब निकाल के दिखाया हुआ आपको, ये ऊपर की तरफ ये है आपका कांच का और नीचे एक मेटल का बेस है ये। What is inside the glass case of the bulb? इस ग्लास केस के अंदर क्या होता है ये अभी हम देखेंगे। अच्छा यहाँ पर ये देख लेते हैं एक बार।
कॉशन, ये आपने कई जगह देखा भी होगा, लिखा रहता है चेतावनी। You might have seen a danger sign shown here displayed on poles, electric sub, uh, substations and many other places. ऐसा एक साइन, डेंजर का जो साइन है, आपने देखा होगा कई बार पोल्स के ऊपर, खंबे के ऊपर या फिर इलेक्ट्रिक सबस्टेशंस जो हैं उनके ऊपर और कई जगहों पे बना होता है। It is to warn people that electricity can be dangerous if not handle properly. ये इसलिए होता है ताकि लोगों को पता लगे कि Electricity, देखिए फ़ायदे की चीज़ तो है ही, लेकिन बहुत डेंजरस भी हो सकती है, कई बार लाइफ थ्रेटनिंग भी होती है अगर आप उसको केयरलेसली यूज़ करेंगे, प्रॉपरली हैंडल नहीं करेंगे। केयरलेसनेस इन हैंडलिंग Electricity, कोई भी केयरलेसनेस, लापरवाही जब आप Electricity को हैंडल करते हैं एंड इलेक्ट्रिक डिवाइसेस को, कैन कॉज सीवियर इंजरीज, बहुत घायल आप हो सकते हैं, सीवियर इंजरी आपको हो सकती है एंड समटाइम्स इवन डेथ, और कई बार मौत भी हो जाती है। Hence you should never attempt to experiment with the electric wires and sockets. इसलिए कोई भी एक्सपेरिमेंट इलेक्ट्रिक वायर्स के साथ या सॉकेट के साथ घर में नहीं करना है। Also remember that the electricity generated by portable generators is equally dangerous. आपके घर में जो जनरेटर अगर है जो कि Electricity जनरेट करता है, ये नहीं कि ये तो बाहर से बिजली नहीं आ रही है यही जनरेट कर रहा है, वो भी इक्वली डेंजरस होते हैं। Use only electric cell for all activities related to electricity. Electricity से जितने भी रिलेटेड जो भी एक्टिविटीज़ आपको दी गई उनके लिए आप सिर्फ इलेक्ट्रिक सेल ही यूज़ करेंगे। सेल उतने डेंजरस नहीं होते, लेकिन Electricity जो है, बिजली जो है, जो वैसे वायर्स के थ्रू आती है आपकी, वो काफ़ी डेंजरस है। ओके, अब यहाँ पर आपको एक एक्टिविटी दी हुई है, take a torch and look inside its bulb. एक टॉर्च लीजिए, उसके बल्ब के अंदर देखिए। You can also take out the bulb with the help of your teacher. आप चाहे तो अपने टीचर की हेल्प से बल्ब को उसको बाहर भी निकाल सकते हैं, तब उसको ध्यान से देख सकते हैं। What do you notice, आप क्या नोटिस करते हैं अंदर? Do you find a thin wire fixed in the middle of the glass bulb? आपको ग्लास के बल्ब के अंदर एक पतली सी वायर फिक्स्ड ऐसे दिखेगी। ये देखिए यहाँ पर ये ऐसे, ये वायर ऐसे लगाई हुई है, बहुत पतली सी। Now switch on, now switch the torch on. अब टॉर्च को ऑन करिए and observe what part of the bulb is glowing. और देखिए कि कौन सा पार्ट जो है बल्ब का वो ग्लो कर रहा है। एक्चुअली में ये जो है आपकी वायर जिसको फिलामेंट बोलते हैं, यही जलता है, यही आपका ग्लो करता है जब आप उसको ऑन करते हैं। ये वाला बस इतना सा पार्ट, इसी से ही इतनी रोशनी होती है। और the thin wire that gives off life it's called the filament of the bulb. वो जो एक पतली सी वायर है आपकी जो कि लाइट देती है, जलती है, उसको फिलामेंट कहा जाता है बल्ब का। The filament is fixed to two thicker wires. उसमें दो थिकर वायर से, थोड़ी मोटी वायर से वो कनेक्ट होती है, मोटे तारों से, which also provide support to it, जो इसको एक तरीके से सपोर्ट भी करते हैं, as shown in figure two twelve point two. देखिए ये दोनों।
ये थोड़ी सी ये मोटी वायर है यहाँ पर, इनसे ये फिलामेंट आपका कनेक्टेड है, ओके। और ये फिर ये दो तारों का कनेक्शन कहाँ से होता है, क्योंकि मेन पिक्चर ये है आपकी, इसको फिर यहाँ पर वैसे दिखाया हुआ है। ये अंदर की तरफ से गए हुए हैं तार, एक यहाँ से कनेक्टेड होता है और एक इस आपके जो ये टर्मिनल्स होते हैं बल्ब के। चलिए आगे देखते हैं। One of these thick wire, इनमें से जो थिक वायर्स हैं इनमें से एक कनेक्ट होती है to the metal base, to the metal case at the base of the bulb. Bulb के नीचे जो मेटल का एक केस लगा हुआ है उससे कनेक्टेड होती है। The other thick wire is connected to the metal tip at the centre of the base. Base के सेंटर में एक दूसरी मेटल टिप से कनेक्टेड होती है। ये देखिए, एक यहाँ से बिल्कुल नीचे से टिप जो है इसकी, और एक यहाँ से, ये जो इसके साइड में एक मेटल का केस लगा होता है ऐसे, एक दूसरी यहाँ से कनेक्टेड होती है। The base of the bulb and the metal tip of the base are the two terminals of the bulb. ये बल्ब के दोनों टर्मिनल हैं, जैसे आपने दो टर्मिनल सेल्स में देखे थे, एक तो ये बेस वाला और एक यहाँ पे ये जो लगा हुआ है अलग से। ये हमारे बल्ब के दो अलग टर्मिनल्स होते हैं जिनसे कि ये दोनों आपके जो थिक वायर्स हैं ये कनेक्ट होती है और इनके ऊपर ये फिलामेंट होता है जो कि जलता है। These two terminals are fixed in such a way, ये दोनों टर्मिनल्स को इस तरीके से फिक्स किया जाता है that they do not touch each other, ताकि वो एक दूसरे को टच ना करें, जो वायर्स हैं आपकी तार एक दूसरे को छुए ना। The electric bulb used at home also have a similar design. और आपके घर में जो इलेक्ट्रिक बल्ब्स यूज होते हैं उनमें भी सेम यही डिज़ाइन होता है। Thus both the electric cell and the bulb has two terminals each. तो बल्ब में आपके यहाँ पर भी दो टर्मिनल्स होते हैं और इलेक्ट्रिक सेल्स में भी, जैसा आपने यहाँ पर भी देखा, इसमें भी एक ऊपर वाला टर्मिनल है एक पॉजिटिव और एक नीचे की तरफ नेगेटिव टर्मिनल, टर्मिनल है। दोनों में मेटल की कैप लगी हुई है ऊपर और नी-, ऊपर और नीचे। यहाँ पे जो बल्ब है इसमें भी नीचे मेटल का ये केस है, एक यहाँ पर लगाया हुआ है एक टर्मिनल और एक नीचे इसके टिप पर है। Okay, a bulb connected to electric cell. अब आप देखते हैं टॉर्च ऐसी नहीं है कि सिर्फ बल्ब से ही जल जाती है, उसमें इलेक्ट्रिक सेल भी होते हैं, सेल भी आपको डालने पड़ते हैं। तो बल्ब को इलेक्ट्रिक सेल से कैसे कनेक्ट किया जाता है, किस तरीके से वहाँ तक Electricity पहुँचती है। Let us try to make an electric bulb. Bulb light up using an electric cell. अब हम एक बल्ब को जलाएंगे इलेक्ट्रिक सेल को यूज़ करके। How do we do this? अब ये हम कैसे करते हैं? एक्टिविटी सेकेंड है ये आपकी, take four lengths of electric wire with differently coloured plastic coverings. चार टुकड़े ले लीजिए प्लास्टिक जिन, अ, ऐसी तार की जिनके ऊपर प्लास्टिक चढ़ी हो अलग अलग रंगों की। Remove a little of the plastic covering from each length of wire at the end. ये आपकी वायर है मान लीजिए रेड कलर की, इधर से और इधर से कॉर्नर से उसके ऊपर की तरफ जो चढ़ा हुआ होता है कवरिंग जो होती है उसको उतार दीजिए, तो नीचे आपको मेटल मिलेगा। This would expose the metal wire at the end. दोनों तरफ मेटल की जो वायर है वो एक्सपोज हो जाएगी, थोड़ी सी आपको बाहर दिखाई देगी ऐसे बोथ the and पे।
Fix the exposed part of the wire to the cell and the other part of the bulb as shown in the figure. यहाँ पे जो आपको इस तरीके से इसको लपेट दीजिए जैसे पिक्चर में आपको दिखाया हुआ है। इसको यहाँ पर फिक्स करना है आपको। देखिए इस बच्चे ने रबड़ से किया है, दो रबड़ ऐसे चढ़ा दी है, उसके बाद यहाँ से इसको अंदर से फिक्स कर दिया और एक नीचे की तरफ दो वायर्स ऐसे ले लेनी है और इस तरह तरफ से दोनों के जो कॉर्नर्स हैं उनके ऊपर से वो प्लास्टिक कवरिंग हटा देनी है। आप टेप से भी चिपका सकते हैं इनको, बस ये है कि यहाँ पर ये फिक्स कर देने हैं आपको दोनों जो वायर्स हैं आपकी सेल के दोनों तरफ। You can stick the wire to the bulb. अब आप जो वायर्स हैं आपके उसको बल्ब से स्टिक करना है आपको with the tape used by electricians. Electricians जो टेप यूज़ करते हैं उससे। यूज रबर बैंड्स और tape to fix the wires to cell. Cell से आप वायर को अटैच करने के लिए टेप या फिर जैसे कि यहाँ पर रबर बैंड बच्चे ने यूज़ किया वो भी कर सकते हैं। चारों तार समझ गए आप क्या कैसे किया आपने। अलग अलग कलर के लेने हैं पहले तो, ये क्यों क्या रीज़न है वो बाद में बताया जाएगा। उसके बाद दो को यहाँ पर सेल से ऊपर और नीचे से फिक्स कर देना और दो को यहाँ पर अपने बल्ब से, जो इसके दो आपको पॉइंट्स बताए थे उन दोनों से कनेक्ट कर कनेक्ट कर देना है। Now connect the wire fix to the bulb with those attach to the cell in six different ways as shown below. नीचे आपको छह अलग अलग तरीके दिए हुए हैं वायर्स को एक दूसरे से फिक्स करने के, उनसे करिए और फिर देखिए कि किस अरेंजमेंट में बल्ब आपका जलता है। सबसे पहले आपने दोनों को ऐड कर दिया, ऊपर वाला जो ये है पार्ट इसको यहाँ से अटैच किया, नीचे की तरफ का जो है आपका टर्मिनल, ये आप जानते हैं पॉजिटिव टर्मिनल है नेगेटिव, हम अब ऐसे ही कहेंगे। तो नेगेटिव टर्मिनल को नीचे वाले इससे बेस से और यहाँ से जैसे आपने कनेक्ट किया तो बल्ब आपका जल गया। फिर आपने ऊपर वाले को कनेक्ट किया, नीचे वाले को नहीं किया, बल्ब नहीं जला, नीचे वाले को किया, ऊपर वाले को नहीं किया, बल्ब नहीं जला। इसको आपने नीचे वाले को कनेक्ट कर दिया लेकिन इस वाले तार को ऊपर वाले को लाके नीचे अटैच कर दिया, नहीं जला। फिर आपने दोनों को ऊपर कनेक्ट किया, नहीं जला, और ऐसे इंटरकनेक्ट भी किया अगर इसको ऊपर वाले से और इसको नीचे वाले से, तो भी बल्ब आपका जल गया। तो इस तरीके से अलग अलग तरीके से आपको करके देखना है। किसी भी तरीके से आप तारों को जब जोड़ते हैं तो बल्ब जो है वो जल जाता है। Write yes or no for each arrangement in your notebook. Now carefully look at the arrangement in which the bulb glows. Jin arrangements में बल्ब आपका जला है उनको ध्यान से देखिए। Compare these with those in which the bulb does not glow. जिसमें नहीं जला उनके साथ इनको कंपेयर करिए। Can you find the reason for the differences? क्या आप डिफरेंसेस के कारण बता सकते हैं क्या है? एक कईयों में तो अटैच्ड ही नहीं है, कोई कनेक्शन नहीं है दो उसके बीच में टर्मिनल्स के, और कईयों में एक के साथ ही दोनों अटैच्ड है तो इसलिए वहाँ पर नहीं जल रहा है। Keep the tip of your pencil on the wire near one terminal of the electric cell for the arrangement in figure 12.5a.
अब एक पेंसिल लीजिए, उसमें एक टर्मिनल से इलेक्ट्रिक सेल के अरेंजमेंट से एक टर्मिनल से बल्ब तक लाइए और बल्ब से फिर वापस उस तरफ मूव करिए, ऐसे दूसरे टर्मिनल में यहाँ से शुरू करिए पेंसिल को चलना और यहाँ तक लेके आइए बल्ब तक, फिर बल्ब से वापस लेके जाइए। Repeat this exercise for all other arrangement. दूसरे अरेंजमेंट में भी ये करिए, यहाँ से लाइए, यहाँ से, लेकिन आप आगे नहीं ले जा सकते क्योंकि यहाँ पे टूटा हुआ है। तो क्या कोई ऐसा है in which you can not move the pencil from one terminal to other? इस वाले में हम एक टर्मिनल से दूसरे में नहीं कर सकते, इसमें नहीं कर सकते क्योंकि बीच में अरेंजमेंट टूटा हुआ है, इसमें इस टर्मिनल से नहीं ला सकते, है ना। तो वो टर्मिनल्स यानी कि जो कनेक्टेड नहीं है वहाँ पर बल्ब नहीं जल रहा है। हालांकि इन दोनों में हम लोग इस वाले में भी और इस वाले में भी प्रॉपर कनेक्शन है। पेंसिल को आप एक टर्मिनल से दूसरे तक ले जा सकते हैं, इसलिए यहाँ पर बल्ब ग्लो कर रहा है हमारा। Next is an electric circuit. अब हम एक इलेक्ट्रिक सर्किट की बात करेंगे। In activity two you connected one terminal of the electric cell to the other terminal through wire passing to and from to electric bulb. ऊपर वाले इसमें आपने वायर्स के थ्रू इलेक्ट्रिक सेल के एक टर्मिनल को कनेक्ट कर दिया बल्ब के दूसरे टर्मिनल से। सेल को कनेक्ट कर दिया, सेल के एक टर्मिनल को बल्ब के एक टर्मिनल से कनेक्ट किया वायर्स के थ्रू, तारों के through. Note that in the arrangement shown in figure 12.5 A and F, the two terminals of the electric cell were connected with two terminals of the bulb. Such an arrangement is an example of electric circuit. अगर आप फर्स्ट वाले को और लास्ट वाले को यहाँ पर देखें तो यहाँ पर दोनों टर्मिनल सेल के दोनों अलग-अलग टर्मिनल से अटैच्ड है बल्ब के। इसको हम बोलते हैं electric circuit. Such an, uh, okay, the electric circuit provides a complete path for the electricity to pass. एक पूरा रास्ता होता है। इलेक्ट्रिक सर्किट क्या है? एक पाथ है, एक रास्ता है जिससे कि Electricity फ्लो कर सके। अगर ये बीच में टूट गया, आपने कनेक्ट ही नहीं किया, तो फिर वो सर्किट नहीं कहलाएगा। Between the two terminals of electric cell, the bulb glows only when current flows through the circuit. जब करंट फ्लो करेगा सर्किट से तभी सिर्फ आपका बल्ब जलेगा। अगर बीच में कोई, अ, रुकावट है, कनेक्ट नहीं है, तो फिर बल्ब नहीं जलेगा। In an electric circuit, the direction of current is taken to be from positive to negative terminal of the circuit as shown in 12.6. और एक इलेक्ट्रिक सर्किट में जो, अ, करंट आपका फ्लो करता है, द डायरेक्शन ऑफ करंट वो होती है positive to negative terminal of the electric cell. Electric cell के पॉजिटिव से नेगेटिव टर्मिनल की तरफ फ्लो करता है। हम जानते हैं ऊपर की तरफ सेल का पॉजिटिव टर्मिनल होता है, नीचे की तरफ नेगेटिव होता है। तो हमेशा जो करंट है वो ऐसे जाएगा यहाँ पे, और क्योंकि ये कंप्लीट सर्किट है, देखिए इसका जो कनेक्शन है यहाँ पे जो तार है हमने देखा यहाँ से है और बीच में फिलामेंट है, फिलामेंट से पास होगा, फिर यहाँ से दूसरे उसमें आएगा और इसका कनेक्शन नीचे की तरफ है और यहाँ से फिर इस वाले इसमें पास होकर नेगेटिव की साइड जाएगा। इस तरीके से ये सर्किट आपका कंप्लीट हो गया है। इसका कनेक्शन यहाँ से है, यहाँ से एक और तार कनेक्ट है, फिर वो फिलामेंट से जाएगा और इसी की वजह से फिलामेंट आपका ग्लो करता है।
ओके, और फिर नेगेटिव की तरफ आएगा। तो ये एक और इंपॉर्टेंट लाइन है, हमेशा पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ फ्लो करता है करंट जो है सेल में। ओके, वायर से connected, current pass through filament of the bulb, this makes the bulb glow. फिर फिलामेंट से जो पास होता है उसकी वजह से बल्ब ग्लो करता है। समटाइम्स कई बार an electric bulb does not glow even after it is connected to cell. कई बार आपका बल्ब ग्लो नहीं करता, हालांकि आप सेल से भी कनेक्ट करते हैं। तो this may happen if the bulb has fused. इसका मतलब है बल्ब जो है वो फ्यूज हो गया है। Look at the fused bulb carefully. Is the filament inside, is it intact? अगर आप एक फ्यूज्ड बल्ब को देखेंगे तो आप देखेंगे उसका फिलामेंट जो है वो ब्रेक हो जाता है, वो इंटैक्ट नहीं है, वैसा नहीं है जैसा था। An electric bulb may fuse due to many reasons. Electric bulb कई रीजन से फ्यूज होता है। One reason for a bulb to fuse is a break in its filament. Filament टूट जाता है तो भी बल्ब फ्यूज हो जाता है। A break in filament of an electric bulb means a break in the path of current between the terminals of the electric cell. अब देखिए अगर ये ब्रेक हो गया है तो यहाँ से पॉजिटिव से करंट आपका फ्लो होगा, यहाँ तक जाएगा, यहाँ से वायर कनेक्ट है यहाँ तक जाएगा, लेकिन क्योंकि फिलामेंट टूट गया है तो यहाँ से करंट इधर नहीं जा पाएगा, इसलिए ये सर्किट कंप्लीट आपका नहीं होता है। That is why ये ग्लो नहीं करता है। ओके, तो एक तो फिलामेंट के टूटने से बल्ब जो है वो फ्यूज़ हो जाता है, जिसकी वजह से इलेक्ट्रिक सेल में जो है पॉजिटिव टू नेगेटिव वो सर्किट कंप्लीट नहीं हो पाता। Therefore a fused bulb does not light up as no current passes through its filament. इसलिए फ्यूज्ड बल्ब जलता नहीं है क्योंकि फिलामेंट में करंट ही पास नहीं हो रहा। Can you now explain why the bulb did not glow when you tried to do? अब आप बता सकते हैं बी सी डी और ई में जो आपने ये ट्राई किया इसमें क्यों आपका बल्ब नहीं जला? क्योंकि यहाँ से करंट बनना शुरू होता है पॉजिटिव से और यहाँ से स्टार्ट हुआ आपका जो करंट है, लेकिन आगे कोई तार ही कनेक्टेड नहीं है तो सर्किट कंप्लीट नहीं हुआ, इसलिए बल्ब नहीं जला। सेकंड में अगर आप देखेंगे यहाँ से स्टार्ट हुआ, ठीक है, यहाँ तक गया, इसका कनेक्शन ऊपर से फिलामेंट से पास हुआ, नेगेटिव की तरफ जाना था, ये पॉजिटिव की तरफ ही आ गया, इसलिए यहाँ पर नहीं हुआ। यहाँ पर तो सर्किट ही ब्रेक है आपका, तो सर्किट कहीं ना कहीं ब्रेक है, कंप्लीट पास नहीं हो रहा है, इसलिए फिलामेंट जल नहीं रहा है। Can you okay, now we know how to make a bulb light up using an electric cell. अब हमें समझ आ गया इलेक्ट्रिक सेल को यूज करके बल्ब कैसे जलाना है। Would you like to make a torch for yourself? क्या आप अपने लिए एक टॉर्च बनाना चाहेंगे? टेक अ टॉर्च बल्ब, एक टॉर्च का बल्ब लीजिए, and a piece of wire, और एक तार लीजिए। Remove the plastic covering at the two ends of the wire as you did before. दोनों तरफ से प्लास्टिक की कवरिंग हटा दीजिए, जैसे हमने पहले भी किया था। Wrap one end of the wire around the base of an electric bulb. Electric bulb के बेस के चारों तरफ एक जो ये वायर है आपकी, इसको लपेट दीजिए बल्ब के चारों तरफ एक एंड को, और दूसरे एंड को नीचे की तरफ फिक्स कर दीजिए ऐसे रबर बैंड से। एक तरफ से एक तार को इस पे बांध दिया, एक तरफ से यहाँ पे बांध दिया।
अब क्या करना है आपको, now bring the tip of the base, ये जो टिप है इसका, इसको यहाँ तक लेके आइए पॉजिटिव एंड की तरफ, जहाँ से आप जानते हैं करंट फ्लो होना शुरू होता है। और आप देखेंगे जैसे आप इसको पास लेके आते हैं, ये दोनों यहाँ तक आता है तो ये बल्ब जलेगा, और जैसे दूर लेके जाएंगे आप, ये जो है बंद हो जाता है, बल्ब जलना बंद हो जाएगा। तो इसमें है क्या कि यहाँ से शुरू हुआ, क्योंकि ये भी मेटल का है, ये भी मेटल का है, नीचे हमने देखा था, ये इसमें करंट फ्लो हुआ, सर्किट कंप्लीट होना है सिर्फ करंट को फ्लो कराने के लिए हमें। और यहाँ से तो हम जानते हैं एक का कनेक्शन है यहाँ तक, फिर यहाँ से फिलामेंट में गया, दूसरा एक और यहाँ पर वायर कनेक्टेड है और उस वायर का कनेक्शन यहाँ से है, ये भी आपका पूरा मेटल का है, यहाँ से इस, ये तार कनेक्टेड है, तार में गया और फिर ये नेगेटिव साइड आ गया। तो इस तरीके से क्योंकि सर्किट कंप्लीट हो गया आपका तो आपका बल्ब जलेगा, लेकिन जैसे आप ऊपर करेंगे थोड़ा सा बल्ब को तो ये सर्किट यहाँ से ब्रेक हो जाएगा, फिर आपका बल्ब नहीं जलेगा। डज द बल्ब ग्लो? क्या आपका बल्ब ग्लो कर रहा है? Yes. Now move the bulb away from the terminals of the electric cell. जब आप ऊपर की तरफ लेके जाएंगे उसको, बल्ब को दूर लेके जाएंगे, does the bulb remain lighted? नहीं, तब बल्ब लाइटेड नहीं रहेगा, जलेगा नहीं। Is this not similar to what you do when you switch your torch on और ऑफ? जब आप टॉर्च को ऑन या ऑफ करते हैं तो यही होता है, जब ऑन करते हैं तो दोनों पास में आ जाते हैं, कनेक्शन होता है दोनों का, फिर, अ, करंट फ्लो होता है, सर्किट कंप्लीट होता है, लेकिन जब आप ऑफ करते हैं तो वो दूर हो जाता है और सर्किट ब्रेक हो जाता है। पहेली ने एक और अरेंजमेंट किया है, देखिए बल्ब को जलाने के लिए उसने बल्ब को जो तार है उसको यहाँ से नहीं बांधा, नीचे लगा दिया बल्ब के। तो क्या अब इसमें जलेगा बल्ब? नहीं जलेगा। रीज़न क्या है, देखिए यहाँ से करंट फ्लो होना शुरू हुआ, वो टिप में गया, टिप में ही आपका तार है, खैर टिप का तार का कनेक्शन यहाँ से, यहाँ से फिलामेंट में गया, फिलामेंट से दूसरे तार में, दूसरे तार का कनेक्शन यहाँ से है। यहाँ पे पास करने के लिए कोई तार लगाई ही नहीं हमने, अगर ये तार टिप पे ना होके ऊपर लगी होती तो फिर सर्किट कंप्लीट होता, यहाँ से फिर होके फ्लो होके नीचे आ जाता, लेकिन क्योंकि अब सर्किट कंप्लीट नहीं है इसलिए पहेली का बल्ब नहीं जलेगा। Okay, that's all for now. Electric switch के बारे में we will study in part 2। Okay, thank you so much for watching.